आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
एक मानव रहित अंतरिक्ष यान पृथ्वी के तल में एक ऐसे वेग में छोड़ा जाता है जो कि पृथ्वी पर लौटकर वापस ना आए, यानी कि हमने उसको उसके पलायन वेग से ज़्यादा वेग से फेंका है। तो इस वेग का मान क्या होगा? वो पलायन वेग होता है, ठीक है ना। तो m जो है वो पृथ्वी का द्रव्यमान है, r है पृथ्वी की त्रिज्या, ठीक है। विकल्प आपके सामने ये दिए गए हैं, ये हमारे पास में अ, ब, स है ना, और एक ये दिया गया है द। तो बच्चों ध्यान से देखिएगा कि पृथ्वी के आकर्षण से दूर है ना, क्या बेटा, पृथ्वी के आकर्षण से, आकर्षण से दूर किसी वस्तु को फेंकने के लिए, किसी वस्तु को फेंकने के लिए के लिए जिससे वह वापस ना आए, जिससे वह वापस न आए, है ना, उस न्यूनतम वेग को, उस न्यूनतम वेग को पलायन वेग कहते हैं, पलायन वेग कहते हैं। नॉर्मली ऐसे भी करके बोला जाता है कि जिससे कि वस्तु है पृथ्वी के वायुमंडल को छोड़ करके पलायन कर जाए, पलायन वेग कहलाता है। और पृथ्वी के लिए जो इसका मान होता है, है ना, पृथ्वी के लिए वो होता है हमारे पास में न्यूनतम मान जो एस्केप वेलोसिटी होता है, दैट इज 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। अब जो हम लोग इसको निकालते हैं ना, वो पता है कैसे निकालते हैं, वो होता है हमारे पास में वीई का मान अंडर रूट में दो जी आर के बराबर, ठीक है ना। आर क्या है, पृथ्वी की त्रिज्या। तो वी ई बराबर हम लोग इसको ऐसे भी लिखते हैं, ये दो ऐसे आ जाता है, इसको हम लोग G M by R square भी लिखते हैं और इंटू आर भी आ जाता है, ठीक है ना। तो एक आर से एक आर कैंसिल हो गया, यानी कि केवल कितना बच गया, दो जी एम बटे आर, ये वाला। तो जो हमारा सही जवाब हो जाएगा दो जी एम बटे आर लगभग बराबर केवल जो हमारा अ है वो एकदम सही होगा। इसके बाद से अगर आप ज्यादा भी फेंकोगे तो भी, लेकिन इसके मान का जो न्यूनतम मान है वो यही वाला होगा अ। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।